Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे तरबूज के छिलके का बहुत ही क्रिस्पी instant dosa. इसमें आपको दाल चावल भिगोने का कोई झंझट नहीं है। फटाफट आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं और बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। जिस तरह से तरबूज हमारी बॉडी को हाइड्रेट रखता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है, उसी तरह से इसके छिलकों में भी बहुत अधिक मात्रा में विटामिन बी और सी पाया जाता है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस तरबूज के छिलके का instant dosa बनाते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तरबूज के छिलके का dosa बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं कुछ तरबूज के छिलके, जिन्हें हम फेंक देते हैं वेस्ट समझ करके, उन्हीं से आज हम dosa बनाएँगे। तो इन्हें हमने अच्छे से वॉश कर लिया हुआ है। इसके बाद हमें पीलर से इसका जो ग्रीन वाला पार्ट है उसे निकाल देना है। तो ये देखिए इस तरह से बस पतला पतला ही निकालिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं निकालना है, बट जो ग्रीन हार्ड पार्ट होता है उसे निकाल दीजिए। यहाँ पर हमने ये सभी छिलकों को इस तरह से छील लिया हुआ है और आप देख सकते हैं कि मैंने बहुत पतला निकाला है, अभी हल्का सा ये ग्रीन ही दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे कि इसके छोटे-छोटे टुकड़े कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे काट लीजिए। अगर जो रेड पार्ट अगर आपको ज़्यादा दिख रहा हो तो आप उसे भी हटा दीजिएगा। तो देखिए हमने इस तरह से काट के तैयार कर लिया हुआ है। अब हम इसे एक मिक्सी के जार में डालेंगे। इसी के साथ साथ हम इसमें डाल देंगे आधा कप सूजी। आप कोई भी सूजी ले सकते हैं, मोटी वाली या बारीक वाली। सेम क्वांटिटी में हम इसमें डाल देंगे चावल का आटा, एक चम्मच डालेंगे बेसन और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो थोड़ा सा पानी डाला हुआ है मैंने आधा ग्लास के जितना, और एक हरी मिर्च को इस तरह से तोड़ के डाला हुआ है। इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो आप इसमें थोड़ा पानी और डाल सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया हुआ है। ये देखिए एकदम स्मूथ पिसा हुआ होना चाहिए, बिल्कुल भी टुकड़े नहीं होने चाहिए। अगर बड़े टुकड़े रह जाते हैं तो फिर आप इसे मोटी छलनी से छान लीजिए। बैटर थोड़ा सा पतला है इसलिए मैंने इसमें एक चम्मच बेसन और ऐड किया हुआ है, क्योंकि हमें इसके बैटर को बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है। अगर आप बैटर ज़्यादा पतला रखेंगे तो dosa क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो ये देखिए इस तरह से इसकी बैटर की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ढक कर के इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। टाइम है तो छोड़ दीजिए, अदरवाइज़ आप तुरंत ही इसे बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे 10 मिनट के लिए छोड़ा हुआ था। ये थोड़ा सा सूजी फूल के ठीक हो गई है और थोड़ा सा हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। इसी के साथ साथ हम डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा, जिससे क्या होगा कि इसमें थोड़ा सा फर्मेंटेशन होगा और ये जो बैटर है वो थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाएगा। अच्छे से मिला लीजिए और सोडा को आपको तभी मिक्स करना है जब आप dosa बनाने जा रहे हो तभी। यहाँ पर तवे को हम थोड़ा सा तेल लगा के चिकना करेंगे, फ्लेम को एकदम धीमा कर देंगे, थोड़ा सा पानी डाल करके इसे अच्छे से पोंछ देंगे।
जिससे कि इसके क्या होगा कि टेम्परेचर जो है वो मेंटेन हो जाएगा। इसमें हम एक बड़ा चम्मच भर करके ये डालेंगे मिश्रण और इस तरह से इसे गोल घुमाते हुए फैला देंगे। तो एक ही डायरेक्शन में आपको गोल घुमाते जाना है, जैसे कि हम dosa फैलाते हैं। और इसे ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिए, ऑयल या घी, और इसे ऐसे ही सेकने दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा कितना बढ़िया एकदम क्रिस्पी सा dosa बनके तैयार है। ये लग रहा है कि मैंने इसे तरबूज के छिलके से बनाया हुआ है। दोबारा dosa बनाने से पहले फिर से हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ताकि अगर आपके तवे का जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा होगा तो आप डोसे को अच्छे से फैला नहीं पाएंगे, इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी डालना ज़रूरी होता है। और फ्लेम को धीमा रखिए जब आप dosa फैला रहे हो, जब अच्छे से फैला लें इसके बाद तेज़ कर दीजिए। जब dosa हल्का सा ड्राई ऊपर से दिखने लगे तब आप इसके ऊपर ऑयल या घी लगा दीजिए। और जब तक ये एक साइड से आपको अच्छा सा गोल्डन ब्राउन ना दिखे आप इसे बिल्कुल भी मत निकालिए। इन dosa को आप सांभर या नारियल की चटनी के साथ खा सकते हैं और इन dosa को आप गरम-गरम ही खाइए, एकदम तवे से निकलने के तुरंत बाद ही, तभी अच्छे क्रिस्पी रहते हैं, क्योंकि ये तरबूज के छिलके से बने हैं तो थोड़ी देर रखे रहने के बाद ये सॉफ्ट हो जाते हैं। I hope कि आपको मेरी ये तरबूज के छिलके के dosa की recipe पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।